आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं दीपा सिंह। एनडीए के राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार रामनाथ कोविंद आज अपनी एक दिवसीय यात्रा पर राजधानी भोपाल पहुंचे। स्टेट हैंगर पर मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने उनका स्वागत किया। यहां श्री कोविंद के स्वागत समारोह के दौरान मुख्यमंत्री श्री चौहान ने पार्टी कार्यकर्ताओं को संबोधित किया। इस दौरान केंद्रीय मंत्री थावरचंद गहलोत, पार्टी के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष और प्रदेश प्रभारी विनय सहस्त्रबुद्धे, राष्ट्रीय उपाध्यक्ष प्रभात झा, पार्टी की प्रदेश इकाई के अध्यक्ष नंदकुमार सिंह चौहान समेत मंत्रिमंडल के सदस्य भी मौजूद थे। श्री कोविंद के राजधानी भोपाल प्रवास के दौरान मुख्यमंत्री निवास पर विधायक दल की बैठक चल रही है, जिसमें पार्टी के सभी सांसद और विधायकों समेत संगठन महामंत्री सुहास भगत भी मौजूद हैं। श्री कोविंद और कांग्रेस समेत विपक्षी गठबंधन की उम्मीदवार मीरा कुमार अपने लिए समर्थन जुटाने इन दिनों देशभर के दौरे पर हैं। श्रीमती कुमार के भी तेरह जुलाई को भोपाल आने की संभावना है। उपभोक्ता मामलों के मंत्री रामविलास पासवान ने कहा है कि उपभोक्ताओं के हित में वस्तु और सेवा कर लागू होने के बाद नई दरें सामान के पैकेट पर प्रकाशित न करने वालों पर एक लाख रुपए का जुर्माना या जेल की सजा हो सकती है। उन्होंने उत्पादकों से अपना पुराना स्टॉक नए अधिकतम खुदरा मूल्य से सितंबर तक खत्म करने को कहा है। कल नई दिल्ली में श्री पासवान ने कहा कि नया अधिकतम खुदरा मूल्य वस्तु के पैकेट पर प्रकाशित करना अनिवार्य है। ऐसा न करने वालों पर डिब्बा बंद वस्तु कानून के तहत कड़ी कार्रवाई की जाएगी। राज्य सरकार ने भारतीय प्रशासनिक सेवा के कई अधिकारियों के नवीन पदस्थापना के आदेश जारी किए हैं। कल देर रात जारी आदेश में उप सचिव धनराजू एस को लोक स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण संचालक, पंचायती राज संचालक डॉ मसूद अख्तर को पंचायत एवं ग्रामीण विकास अपर सचिव और अपर सचिव एसएनएस चौहान को अपर सचिव अनुसूचित जनजाति कल्याण नियुक्त किया गया है। ऊर्जा एवं खनिज साधन मंत्री के विशेष सहायक राकेश कुमार श्रीवास्तव को खनिज साधन उप सचिव के तौर पर नियुक्त किया गया है। प्रदेश की पूर्व, मध्य और पश्चिम विद्युत वितरण कंपनी के कार्यक्षेत्र में आज नेशनल लोक अदालत आयोजित की गई है। लोक अदालत में बिजली चोरी एवं अनियमितताओं के प्रकरणों को समझौतों के माध्यम से निपटाया जा रहा है। अदालत में समझौता करने के इच्छुक उपभोक्ताओं से अपील की गई है कि वे कानूनी कार्रवाई से बचने के लिए संबंधित बिजली कार्यालय से संपर्क कर अपनी समस्याओं का समाधान करवा सकते हैं। उधर सतना, आगरमालवा, ग्वालियर, शिवपुरी, गुना, मुरैना, श्योपुर, रतलाम, सागर और रायसेन जिलों में लोक अदालतों में विभिन्न मामलों का निपटारा किया जा रहा है। प्रदेश में कृषि के क्षेत्र में महिलाओं की भागीदारी बढ़ाने के लिए महिला कृषकों के एक हजार अड़तीस स्व सहायता समूह गठित किए गए हैं। इन समूहों में महिला कृषकों के चार सौ सैंतीस अंतर जिला प्रशिक्षण भी आयोजित किए गए। इसके अलावा पंद्रह सौ पचपन महिला कृषकों को कृषि की उन्नत तकनीक अपनाने के लिए प्रशिक्षण दिलवाया गया। इस योजना पर पिछले वर्ष साढ़े चार करोड़ रुपए की राशि अब तक व्यय की जा चुकी है। इस वित्तीय वर्ष में इस योजना के लिए छह करोड़ रुपए की व्यवस्था की गई है। स्वरोजगार योजना से संबंधित सभी चयन समिति की बैठक अब प्रत्येक मंगलवार को होगी। बैठक में हितग्राहियों को स्वरोजगार योजनाओं की जानकारी भी दी जाएगी। मुख्यमंत्री युवा उद्यमी योजना, मुख्यमंत्री स्वरोजगार योजना, मुख्यमंत्री आर्थिक कल्याण योजना और केंद्र सरकार की स्वरोजगार योजना, प्रधानमंत्री स्वरोजगार सृजन कार्यक्रम का संचालन जिला व्यापार उद्योग केंद्र एवं अन्य विभागों द्वारा किया जा रहा है। आगर मालवा जिले की नलखेड़ा तहसील के गाँव पानखेड़ी में पिछले छह सात दिनों में करीब अस्सी से भी ज्यादा लोगों के बीमार होने का मामला सामने आया है। सभी को एक जैसे लक्षण होने से प्रशासनिक अमले ने वहाँ का दौरा किया, जिसके बाद ग्रामीणों के वायरल बुखार से पीड़ित होने की जानकारी सामने आई है। सभी के एक जैसे लक्षण होने के बाद ग्रामीणों ने इसकी सूचना प्रशासन को दी थी, जिसके बाद प्रशासन का अमला ग्रामीणों की देखभाल कर रहा है। अब कुछ समाचार संक्षेप में। आगर मालवा जिले में विभिन्न निजी कंपनियों द्वारा किसानों की भूमि के पंजीयन संबंधी दस्तावेजों की जाँच करने के कलेक्टर ने निर्देश दिए हैं। गुना जिला अस्पताल का कल कलेक्टर ने औचक निरीक्षण किया। इस मौके पर उन्होंने डॉक्टरों को उचित समय पर मरीजों को इलाज मुहैया कराने के निर्देश दिए। ग्वालियर संभाग आयुक्त और व्यापार प्राधिकरण के अध्यक्ष ने कल संचालक मंडल की पैंतीसवीं बैठक आयोजित की। बैठक में कई महत्वपूर्ण निर्णय लिए गए। शिवपुरी जिले में युवा मतदाताओं को मतदाता सूची में जोड़ने के लिए जिला स्तर पर कॉल सेंटर स्थापित किए गए हैं। इसके साथ ही प्रादेशिक समाचार का ये बुलेटिन समाप्त हुआ। नमस्कार।